दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि जो वीट में आप लोग फर्स्ट Irrigation हमें अप्लाई करनी होती है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो आप जैसे पीछे देख सकते हो कि फर्स्ट Irrigation हम यहाँ पर दे रहे हैं। फर्स्ट Irrigation जो है वो आपको करीबन twenty two twenty five days जो है आफ्टर सोइंग देना होता है। और ये जो मेरे पीछे क्रॉप दिख रही है ट्वेंटी, ट्वेंटी टू डेज़ की हो चुकी है और this is the right stage, आपको पानी अप्लाई करना होता है। इस स्टेज में क्या होता है कि जो इसका क्राउन रूट इनिशिएशन होता है वो निकलना स्टार्ट हो जाता है इसी ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव डेज़ में। और जो लेट सोन वीट हैं और कूलर रीजन की जो वीट होती हैं उनके लिए आपको twenty five to thirty days after sowing आपको फर्स्ट Irrigation देना होता है। और इस Irrigation का इतना इंपॉर्टेंस है कि अगर आप इसमें डिले करोगे, इस Irrigation को अगर एक वीक भी डिले कर देते हो तो आपको याद रखना, अ, near about two to three quintals per hectare आपकी यील्ड का जो है वो रिडक्शन हो जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज है जिस पे आपको पानी अवश्य अप्लाई करना होता है। और इसका एडवांटेजेस ये है कि अगर आप इस स्टेज पे पानी अप्लाई करते हो तो रूट का जो, जैसे मैंने बोला यहाँ पर क्राउन रूट निकलना स्टार्ट होता है इसी डेज में, तो उसका ग्रोथ अच्छा होता है, क्योंकि जो नेक्स्ट क्रॉप हमारी होती है वो डिपेंड किस पे रहेगी, क्राउन रूट पे, वही परमानेंट रूट होता है, ठीक है। तो उसका निकलना उस टाइम पर अगर आपकी पानी की डिफिशियंसी होगी तो, अ, जो आगे का जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, जो भी पैरामीटर्स हैं, जैसे आपकी टिलरिंग सिंक्रोनाइज नहीं होगी, इफेक्टिव टिलर्स नहीं होंगे, और जो आपके हेड्स फॉर्मेशन होते हैं जिसमें आपकी बालियाँ, जिसको बालियाँ बोलते हैं, उसमें दाने बनते हैं, वो भी सब नॉर्मल होंगी, बड़ी नहीं होंगी। तो फाइनली आपका देखोगे कि ये यील्ड में आपका काफ़ी रिडक्शन आएगा। तो इसलिए जो ये स्टेज है आपका, अ, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव डेज, इस बीच में Irrigation को आप ज़रूर, अ, अप्लाई करें। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेज है जिसको एक C R I crown root initiation stage बोलते हैं। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप लोगों को, अ, कुछ अवेयर किया होगा about the importance of the first Irrigation in wheat.